अलिगर दलिद दूले की बाराद गाओं के अंदर चर्णे को लेकर जाट समुदाय की लोगों ने किया तांड़ दलिद समाज के शादी में शरीक हुई मैलाओं के साथ जाट समुदाय की लोगों ने अशलीन हरकत करते हुए की गई छिडखानी तोड़ी गई गारियां अलिगर बहुजन समाज पार्टी के जिला ध्यक्ष के हस्त शेप के बाद पुलिस ने कई दिन बाद किया मुकदमा तर्ज अलिगर पुलिस की कारे प्रिणाली पर खड़े हुए सवाल या निशान दरसल अलिगर के थाना अतरौली छेत्रे अलाके के गाउं चितना अंगला के रहने वाले दलिग समाज से तालुक रखने वाले काली चलन की बेटी कुमारी नेखा की शादी गाउं के ही रहने वाले नीरज कुमार के साथ दिनांक 30 नवंबर 2020 के बीच तैय की गए थी और जब दूलहां अपने बारातियों के साथ अपनी गारियों में सवार होकर बारात लेकर गाउं पहुँचा तो उसी दोरान देर रात करीब 9 बजे जब गाउं के अंदर दलित समुदाय की बारात गाउं के रास्ते गलियों के अंदर से होकर गुजर रही थी दूलहे के घर से सौ मीटर के दूरी पर गाउं के रहने वाले इसमार ने जाती के जार्ट समुदाय के 40-45 व्यक्तियों ने बारात को अपने घरों के सामने आने पर बारात को रोका गया और बारात को रोक कर अन्य रास्ते से ले जाने का दबाव बनाया दलिट समुदाय के लोगों द्वारा विरोध किया महिलाओं द्वारा छेड़खानी का विरोध करने पर मार पीट की गई, इस दोरान पत्राव में महिलाओं और कई पुर्षों को काफी गंभीर चोटे भी आए देखिए ये थाना अत्रौली छेतर में गाउं है चितनगला वहाँ पर की गटना है जिसमें एक जाटो पक्ष के घर पर एक बरात आ रही थी और गाउं में उस बरात में कुछ लोगों से गाउं के दूसरे पक्ष के लोगों के साथ जड़ा पोगे उनकी कुछ सी बात को लेकर कहा सुनी हो गई और इसके पशात दोनों पक्षों में कुछ इट भी चलाए गए और दोनों पक्षों कुछ ओट भी आई है और इस सम्मन में ठाने पर जो जाटो पक्ष है उनकी तरफ से तहरीर दी गई जिसके आधार पर सेस्टी और अन्यदाराओं में मुकदमन दल्ज किया गया है और जैसा कि मैंने बताया कि यह ऐसा कोई सुनी नहीं था और यह बरात को लेकर वहीं पर कहा सुनी हो गए इसलिए ऐसे गटना हुई है अब इसमें गिरफ्तारी के प्रयास जारी है कल यह फाय आफ़ दल्ज हुए और शीगरी गिरफ्तारियां की जाएंगे आप मुझ इंडिया को सब्सक्राइब करें और वेला आइकन को ट्रेस करें लेटेस्ट नीज अपडेट के लिए